हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Deepa's Kitchen Tadka में। कुछ मीठा खाने का मन है जिसमें ज़्यादा मेहनत भी ना करनी पड़े और घर की रखी कुछ चीज़ों से ही बनकर तैयार हो जाए, तो क्या बात है। और सबसे मजे की बात तो ये है कि ना गैस जलाना ना घंटों पकाना, बड़े ही आराम से ये mithai है बनाना। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ मेरी वीडियो को शेयर करें। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलो फिर रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो हम लेंगे मिक्सचर जार और मिक्सचर जार में हम डालेंगे आधी कप चीनी। तो यहाँ मैं आधी कप चीनी ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम या ज्यादा ले सकते हैं। और दो हरी इलायची डाल देंगे, ये mithai में बहुत ही अच्छी फ्लेवर देती है। तो चीनी को मैंने पीस के तैयार कर लिया है। अब इसे हम एक छलनी से छान लेंगे ताकि जो भी मोटे टुकड़े हो वो अलग हो जाए। तो इसे भी मैंने छान कर तैयार कर लिया है। और जो हमने हरी इलायची डाला था ना, उसकी वजह से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और अब इसमें हम डालेंगे आधी कप नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा mithai में बहुत ही अच्छी टेस्ट देती है, इसे desiccated coconut भी कहते हैं। और अब इसमें जाएगी आधी कप मलाई और अच्छे से इसे हमें मिक्स करना है। तो जब तक कि ये क्रीमी नहीं हो जाती है तब तक हमें मिक्स करना है। इसे मैंने मिक्स करके तैयार कर लिया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। और अब यहाँ पर हम फिर से मिक्सचर जार लेंगे और इसमें हम डाल देंगे चार कप मुरमुरे। आपको यहाँ पर मुरमुरे ज्यादा लग रही होगी, लेकिन ये पीसने के बाद इसकी क्वांटिटी घट जाती है। और इसमें हम डाल देते हैं थोड़ी सी काजू और इसे भी हम पीस लेंगे। तो ये भी पीस के तैयार हो गया, इसे भी हम छान लेते हैं अच्छे से। इसे भी मैंने छान कर तैयार कर लिया है। और अब हाथों से हमें मिक्स करना है। तो यहाँ पर आपको अगर ज्यादा सूखा लगता है तो थोड़ी सी मलाई और डाल दें। इसे मैंने मिक्स करके तैयार कर लिया है, आप देख सकते हो डो के फॉर्म में आ गया है। और अब हमें इसे सेट करना है। तो सेट करने के लिए आप कोई थाली ले लीजिए या आपके पास मोल्ड है तो वो आप ले लो। और इसमें आप थोड़ी सी Oil या घी डालकर ग्रीस कर लो। आपको बस यहाँ पर इतना ध्यान रखना है कि इसे ग्रीस करने के लिए आप सरसों का तेल या कोई भी ऐसी तेल जो स्मेल करती है उससे नहीं ग्रीस करना है। और अब इसे हम मोल्ड में रख के अच्छे से हाथों से या स्पून से सेट कर लेंगे। और ये देखिए इस तरह से हमें सेट कर लेना है और mithai बनके हमारी तैयार हो गई है। आप चाहें तो यहाँ पर चांदी की जो परत आती है वो आप लगा सकते हैं या आप इसे ड्राई फ्रूट से भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो अच्छे से ये सेट हो चुकी है। अब हम इसे कट लगाएंगे किनारे किनारे पे चाकू से और फिर इसे मोल्ड से बाहर निकाल लेंगे। और अब इसमें हम कटे हुए बादाम लगा देंगे। तो mithai हमारी बनकर तैयार हो गई है। आप देख सकते हो मिनटों में बनकर ये तैयार हो जाती है। बिल्कुल भी इसमें मेहनत नहीं लगती है, ना टाइम लगता है और ये खाने में ना बहुत ही टेस्टी लगती है। और आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आप मुरमुरे से बनी mithai खा रहे हो। बहुत ही क्रीमी और बहुत ही टेस्टी ये mithai लगती है।